अंग्रेजी में एक कहावत है, First impression is the last impression. क्या वाकई पहली मुलाकात, पहला संवाद या पहला प्रभाव इतना महत्वपूर्ण होता है? क्या व्यक्ति जो पहली छाप छोड़ता है वह अमिट होती है? अर्थात प्रथम प्रभाव किसी की जो छवि स्थापित करता है वही सर्वोपरि है। दरअसल पहली बार जब हम किसी व्यक्ति से मिलते हैं तो हमारा मस्तिष्क कोरे कागज की तरह होता है। व्यक्ति जैसा कहता है, दिखता है, जिस प्रकार से कोई कार्य करता है, उसके हाव भाव से उसकी जो छवि निर्मित होती है वह एक नींव की तरह होती है, जो उसके चरित्र या व्यक्तित्व का निर्माण हमारे मन में कर लेती है, जिसे बदलना मुश्किल हो जाता है। प्रसिद्ध लेखक एंड्रयू ग्रांट ने लिखा है, You never get a second chance to make the first impression. बहुत हद तक बात सही है। कई बार हमें खुद को साबित करने का दूसरा मौका नहीं मिलता। पहली बार में ही हमें सुनिश्चित करना चाहिए कि हम सामने वाले पर सकारात्मक प्रभाव डालते हैं या नकारात्मक। आपका अच्छा पहनावा, स्वभाव में विनम्रता, सभ्यता, बातचीत में अपनेपन का एहसास, चेहरे की मुस्कुराहट आपकी पहली एवं बेहतरीन छवि निर्मित करती है। अब यदि हम इसका दूसरा पहलू देखें तो पहला प्रभाव महत्वपूर्ण जरूर है, परंतु अंतिम नहीं। उदाहरण स्वरूप हम देखते हैं कि उत्कृष्ट विज्ञापन देखकर हम महंगे उपकरण खरीद तो लेते हैं, परंतु बाद में घटिया कार्यक्षमता की वजह से हम उसे नापसंद करने लगते हैं। ऐसे ही कई शादियों में हम देखते हैं कि केवल सुंदरता और पहली मुलाकात के इम्प्रेसिव प्रेजेंटेशन को देखकर हुई शादी बाद में उम्मीदों पर खरा न उतरने के कारण तलाक तक पहुंच जाती है। वहीं कभी-कभी पहली नज़र में पसंद न आने वाला हमसफर भी अपने गुणों या व्यवहार से मन को जीत लेता है। डिजिटल दुनिया में भी देखें तो मेरी एक दोस्त ने लक्ष्मी अग्रवाल के वीडियो पहली नज़र में उसके चेहरे की वजह से पूरे देखे ही नहीं, पर जब उसे पता चला कि उस पर एसिड अटैक हुआ है तो उसकी भावनाएं बदल गई। उसके मन में दया व करुणा का भाव जागृत हो गया। कहने का तात्पर्य यही है कि पहली छाप हमेशा सटीक हो ये ज़रूरी नहीं है। समय और परिस्थिति के हिसाब से लोग बदलते हैं, विचार बदलते हैं। किसी भी व्यक्ति को समझने के लिए कुछ वक्त देना आवश्यक है। हमें धैर्यपूर्वक किसी भी पूर्वाग्रह के बिना उसे समझने की कोशिश अवश्य करनी चाहिए। मेरे इन विचारों का सार यही है कि एक अच्छा पहला प्रभाव हमें सबसे महत्वपूर्ण लोगों की नज़रों में लाएगा, लेकिन वहाँ से आगे का रास्ता हमें कड़ी मेहनत व श्रम के माध्यम से ही मिलेगा। पहला प्रभाव हमें ऐसे व्यक्ति के रूप में स्थापित करने में मदद करेगा जिस पर भरोसा किया जा सकता है और वह ध्यान देने के योग्य है। अतः हमें अपने First Impression को बेस्टेस्ट बनाने की कोशिश करनी चाहिए एवं दूसरों के फर्स्ट परफॉर्मेंस को धैर्यपूर्वक मौका देना चाहिए। अंत में यही कहूँगी कि First Impression is the Last Impression की जगह ये नई कहावत इम्प्रेसिव है। First Impression is long lasting impression. धन्यवाद।